नमस्कार बच्चों, आज हम क्लास एट्थ का वर्कशीट नंबर पैंतीस करने जा रहे हैं, जो जिसका वर्कशीट का टॉपिक है बीजीय व्यंजक का जोड़ और घटा। आज हम बीजीय व्यंजक में जमा और घटा के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, जैसे दी गई तालिका को देखें और सोचें। यहाँ पे दिया हुआ 123 एक इसको आप आराम से जोड़ सकते हैं। यहाँ पे चार आम और सात आम, इसको भी जोड़ सकते हैं। ग्यारह आम, आठ पेंसिल, सात पेंसिल तो पंद्रह पेंसिल हो। लेकिन चार आम और सात पेंसिल कैसे जोड़ सकते हैं? यहाँ पे आम है, यहाँ पे पेंसिल है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो यहाँ पे जोड़ना संभव नहीं है। हाँ, यहाँ पे हम इसे जोड़ नहीं सकते क्योंकि यह एक जैसे नहीं है। यहाँ पे आम था, यहाँ भी आम था, तो इसलिए आम आ गया। यहाँ पे पेंसिल था, यहाँ पे पेंसिल था, यहाँ पे पेंसिल आ गया। लेकिन यहाँ पे आम है और यहाँ पे पेंसिल है, दो अलग-अलग चीज़ें हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पे करेंगे। हमने ऊपर की तालिका में देखा हम अलग चीज़ों को नहीं जोड़ सकते, उसी प्रकार बीजीय व्यंजक में समान पदों को नहीं जोड़ सकते, असमान पदों को नहीं जोड़ सकते। ये आम है, ये भी आम है, तो समान पद हो गया, तो उसको जोड़ सकते हैं। और यहाँ पे आम और पेंसिल असमान हो गया, एक जैसा नहीं है, तो इसको नहीं जोड़ पाए। समान पदों को जोड़ एवं घटा सकते हैं। उदाहरण के लिए फोर एक्स वाई और सेवन एक्स वाई, तो एक्स वाई एक्स वाई दोनों में है, तो सेवन और फोर दो, यहाँ पे दोनों समान पद है, इसलिए इसे जोड़ सकते हैं और घटा भी सकते हैं। हम जोड़ते हैं तो सात एक्स वाई और चार एक्स वाई ग्यारह एक्स वाई, और घटाते हैं तो four x y minus seven x y बराबर माइनस तीन एक्स वाई। परंतु एक्स स्क्वायर वाई, यहाँ पे एक्स और यहाँ पे हम नहीं जोड़ सकते, घटा सकते, क्योंकि यहाँ पे देखने में तो लग रहा है जो यहाँ भी एक्स वाई है, यहाँ भी एक्स वाई है, लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई है, यहाँ पे सिर्फ एक्स वाई है, तो दोनों असमान पद हो गए, यह दोनों असमान पद है, अर्थात x square y plus four x square plus y plus seven x y is equal to ही, मतलब दोनों को पदों को जोड़ने की संभावना नहीं है। आइए और देखते हैं इसमें क्या कहता है।
जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीन A B plus seven A B A B A B दोनों में है तो दोनों समान पद है, हम जोड़ सकते हैं। यहाँ प्लस है, यहाँ पे एस डी है, यहाँ भी एस डी है, तो यहाँ भी और घटा का चिन्ह है तो दोनों समान पद है तो हम इसे घटा सकते हैं। ये आया S D S D common आ गया, तीन में से पाँच गए तो माइनस दो एस डी। अब दोनों यहाँ पे F G seven F G और एट एफ जी है, दोनों समान पद हैं, हम जोड़ सकते हैं, पंद्रह एफ जी हुआ। लेकिन यहाँ पे जब हम देखते हैं four A S six F G seven A S, तो यहाँ पे ए एस ए एस वाले को तो जोड़ पाएंगे, ये समान पद है, दो पद समान है और एक पद असमान है, तो इस दोनों को एक ब्रैकेट में रख करके सात और चार ग्यारह ए एस हो गया और ये अलग ही रहेगा। तो समान पद को जोड़ सकते हैं, तो केवल दो समान, केवल दो पदों को जोड़ सकते हैं जो समान है, ये और ये समान है, उसको जोड़ पाए, बाकी नहीं जोड़ पाए। आए आइए और देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है पहला प्रश्न seven x square plus six x y six x plus seven, तो पहले इसको लिख लें। और दूसरा देखिए eight x plus seven y plus four है, तो लाइक टर्म एक जैसा पद के सामने दूसरा ही लिखिए, एक्स के नीचे दूसरा लिखिए, इसका भी एक्स का कोएफिशिएंट तो सिक्स एक्स के नीचे एट एक्स हो गया, और यहाँ पे सात है, कांस्टेंट है, इसमें और कोई भी नहीं है, तो इसके नीचे चार लिख दिए, और सेवन वाई एक्स्ट्रा है तो मतलब उसके जैसा नहीं है कोई, तो ये अलग लिख दिए। इसको जोड़े तो यही आया सेवन एक्स स्क्वायर, ये एक समान पद है तो आठ छः चौदह एक्स और सात चार ग्यारह, और ये तो हम उन्हीं सभी व्यंजकों को अलग-अलग पंक्तियों में लिखेंगे जिसे जोड़ा जाना है। जोड़ते समय समान पदों के नीचे दूसरे व्यंजक को का भी समान पद लिखेंगे, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया पहले में। और इसी तरह दूसरा सवाल है इसी का, आइए देखते हैं। ये दिया हुआ है four x four x square minus seven x y minus seven z x plus five plus eight y square में से eight x square plus six x y plus seven z y minus five y square plus nine, यानी ये इसमें से ये घटाना है तो पहले इसको लिख ले। और इसके नीचे जैसे एक्स स्क्वायर वाले के एक्स स्क्वायर का ही लिखें गुणांक। अब एक्स वाई है यहाँ भी तो सेवन एक्स वाई और यहाँ भी सिक्स, और लाइक टर्म वाले के नीचे समान पदों को एक के नीचे दूसरा लिखे, यानी वाई स्क्वायर के नीचे वाई स्क्वायर, कांस्टेंट के नीचे कांस्टेंट मतलब अचर पद के नीचे अचर पद, जेड एक्स के नीचे जेड वाई है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जेड एक्स है, यहाँ पे जेड वाई है, तो इसको अलग कर दीजिए। तो आ, ये अलग रखेंगे, ये एक जैसा है। अब माइनस करने पे चिन्ह बदल जाता है, नीचे वाले का सबका चिन्ह बदल जाएगा। माइनस कर रहे हैं हम तो सब में माइनस करने पे जो ये प्लस था ये माइनस हो गया, जो ये वाला अब ये वाला चिन्ह अब ये हो जाए, यहाँ पे माइनस वाला ये सबका चिन्ह बदल जाएगा। अब तो एक्स में से एट एक्स स्क्वायर में से मतलब चार एक्स स्क्वायर में से आठ एक्स स्क्वायर जाएगा तो माइनस चार एक्स स्क्वायर बच जाएगा। ये भी एक्स वाई है, ये भी एक्स वाई है, दोनों माइनस का है। यहाँ यहाँ पे माइनस है और यहाँ भी अब ये इसका चिन्ह हो जाएगा माइनस माइनस दोनों एक जैसे प्लस, तो सात छः तेरह एक्स वाई हो गया। और ये भी माइनस और ये भी माइनस, लेकिन ये अलग टर्म है, ये अलग टर्म है। यहाँ पे गल लिखते समय गलती किया गया है, यहाँ पे एक्स वाई को जोड़ दिया गया है, ये जेड एक्स है और यहाँ पे जेड वाई है, ये अलग अलग होना चाहिए। यहाँ पे लिख दिया जेड एक्स, या तो जेड एक्स होता तब लिखते, तो यहाँ पे गलती है, ये अलग लिखे, मतलब माइनस सेवन जेड एक्स और माइनस सेवन जेड वाई आएगा, ये गलत है। और पाँच है प्लस का और माइनस का नौ, तो माइनस चार, ये एक जैसा है तो दोनों तेरह हो गया। ठीक है, अब आइए हम सवाल करते हैं। हमेशा की तरह आपको सवाल करने के लिए दिया गया है, कुछ सवाल करते हैं। पहला सवाल है हल करें, यानी इसको जोड़ना है, तो पहले वाले को लिखें ये five x square plus six x y plus seven y z plus eight, और नीचे एक्स स्क्वायर के सामने एक्स स्क्वायर वाला पद तो एट एक्स स्क्वायर और माइनस नाइन एक्स वाई, तो ये भी एक्स वाई है तो नाइन एक्स वाई, और वाई जेड है, वाई जेड है तो प्लस सेवन वाई जेड और माइनस नौ। अब प्लस करना है तो इसका चिन्ह पे नीचे वाले का जो है वही रहेगा, तो आठ पाँच तेरह एक्स स्क्वायर।
और प्लस छः एक्स वाई है और नौ एक्स वाई है, तो बड़े वाले वाले घटाते हैं, तो नौ में से छः गया तो तीन, चिन्ह बड़े वाले का देते हैं तो बड़े वाले का माइनस है एक्स वाई, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, तो ये प्लस हो जाएगा सात सात चौदह वाई जेड, और यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो बड़े वाले में से छोटे वाला घटाएंगे तो बड़े नौ है, साइन वही देंगे जो बड़े वाले का है माइनस वन, ये हो गया इसका आंसर। आइए अब दूसरा देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है जोड़ना है इसको इसके साथ, तो पहले इसको लिखें minus five y square seven x c plus eight f g plus nine. अब एफ जी वाले के नीचे एफ जी प्लस फोर कुछ भी नहीं है तो मतलब प्लस का साइन है, एक्स सी वाले के नीचे x c plus six x c और माइनस एट, इसको लिखें। अब ये क्या हो जाएगा, प्लस करना है तो साइन चेंज नहीं होगा, माइनस फाइव वाई स्क्वायर और प्लस सात छः तेरह एक्स सी और आठ चार बारह एफ जी और आठ में से नौ, नौ में से आठ गया एक, प्लस एक। अब दूसरा देखते हैं। यहाँ कह रहा है में से minus four y square plus six S x c plus three f g minus seven में से इसको घटाना है, तो पहले ये लिखें minus four y square plus four x plus three f g minus, और इसके नीचे लाइक टर्म मतलब वाई स्क्वायर वाले के नीचे y square nine y square plus nine x c, nine x c और प्लस सेवन प्लस नाइन। अब सबका साइन माइनस करना है तो सबका साइन चेंज हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस, ये माइनस, ये भी माइनस। अब इसके नीचे हम माइनस का साइन करेंगे तो देखिए ये भी माइनस का हो गया, ये भी माइनस का हो गया, तो दोनों माइनस माइनस मिल जाएगा तो नौ चार तेरह, माइनस तेरह वाई स्क्वायर। और ये प्लस का है ऊपर वाला और ये माइनस का, अब ये माइनस का हो गया तो बड़े वाले में से छोटे वाले को, दोनों में एक ही टर्म है एक्स सी एक्स सी, तो बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाएंगे तो नौ में से चार गया तो पाँच बचा और चिन्ह बड़े वाले के देते हैं तो माइनस पाँच एक्स सी। अब ये भी माइनस का, ये प्लस का हो गया, तो बड़े वाला कौन सा है, ये सात है बड़े वाले में से छोटे वाले को, तो बड़े वाले का चिन्ह देंगे माइनस सेवन, तो सात में से तीन गया तो चार एफ जी। अब ये दोनों माइनस का है तो नौ सात सोलह, ये हो गया इसका आंसर। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है इसमें से four A B C minus three X Y Z plus nine F G H में से इसको घटाना है, तो पहले इसको देखते हैं। Four A B C X Y Z plus nine F G H, A B C के नीचे A B C, A B C, X Y Z के नीचे plus X Y Z minus F G H, और साइन माइनस का देना है तो सब में बदल जाएगा, यानी ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब हम जो साइन है जैसे यहाँ पे फोर ए बी सी में ये भी एक ही जैसा है तो ये बच जाएगा आपके पास थ्री ए बी सी और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो फोर एक्स वाई जेड और एफ़ जी एच और एक एफ़ जी एच तो दस F G H plus ten F G H ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है इसको जोड़ना है तो ये और ये जोड़ना है। तो सबसे पहले हम X square plus three X Y Z plus seven Y Z plus eight X Z. तो एक्स स्क्वायर वाले के नीचे एक्स स्क्वायर तो ये हो जाएगा eight X square minus nine X Y minus nine X Y Z plus seven Y Z plus seven Y Z minus nine X Z. अब प्लस करना है तो साइन वही रहेगा। अब एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक है तो नौ एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो बड़े में से छोटे घटाते हैं तो बड़, बड़ा ये है नौ वाला तो नौ में से तीन गया तो छः एक्स वाई जेड बच जाएगा। ये दोनों प्लस का है तो सात सात चौदह और वाई जेड, चौदह वाई जेड हो जाएगा। और ये बड़े में से छोटे घटाएँगे, बड़े वाले का चिन्ह माइनस का है और आठ में से नौ में से आठ गया तो एक बचा तो एक जेड एक्स, ये हो गया इसका आंसर। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये कह रहा है इसमें से इसमें से इसको घटाओ, तो पहले ये लिखें four A B C minus three A B plus nine B C. अब जैसा है ए बी सी के सामने ए बी सी लिखिए तो minus A B C minus A B C कुछ नहीं है तो इसका मतलब वन है। बी सी के सामने B C plus B C और ए बी के सामने ए बी प्लस में ए बी, माइनस करना है तो सबका चिन्ह नीचे वाले का जो है बदल जाएगा, ये माइनस है प्लस हो जाएगा, ये माइनस ये माइनस। अब हम आंसर लिखेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा ये प्लस का, ये ये भी प्लस का तो फोर और एक फाइव, यहाँ कुछ भी नहीं है तो एक है इसका मतलब। पाँच ए बी सी, और ये भी माइनस, ये भी माइनस तो माइनस माइनस प्लस, यहाँ कुछ नहीं है तो इसका मतलब एक तो तीन एक चार ए बी। अब यहाँ भी यही है, यहाँ भी माइनस हो जाएगा तो आठ में से नौ में से एक गया तो आठ प्लस का चिन्ह, आठ बी सी। तो ये था आज का वर्कशीट। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।